Hello students, good morning to everyone. Today we will discuss output devices. कल हमने जो बात करी थी INTRODUCTION TO COMPUTER, COMPUTER क्या होता है, उसकी डेफिनेशन क्या होती है, पर्पस क्या होता है, ओके। इसके बाद COMPUTER का क्लासिफिकेशन हमने देखा था कि COMPUTER जो अब मिलकर बना होता है hardware devices and software devices से, ओके। जिस और हार्डवेयर डिवाइसेस के अंदर हमने पढ़ा था इनपुट डिवाइसेस। इनपुट डिवाइसेस के अंदर multiple input device like keyboard, mouse, joystick, scanner, ये सब हमने पढ़ लिया था। आज हम बात करेंगे आउटपुट डिवाइसेस की, ओके। सो आउटपुट डिवाइसेस क्या होते हैं बेटा? सबसे पहले तो एक बार फिर से हम इसको रिपीट कर लेते हैं कि जो आउटपुट डिवाइसेस होते हैं हमारे, जो आउटपुट डिवाइसेस होते हैं ये क्या काम करते हैं, ये रिजल्ट जनरेट करते हैं। ये क्या करते हैं, रिजल्ट जनरेट करते हैं, ठीक है। या फिर हम इसको बोल सकते हैं जो डिवाइस हमको या फिर यूजर को इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं, these are called as output devices, okay. ये भी क्या होते हैं, फिजिकल यूनिट होती है जिसको आप टच कर सकते हो, as we, as we have seen in input devices also. तो यहाँ पे सबसे पहले बात आती है मॉनिटर की। मॉनिटर, ओके, मॉनिटर हम हमारी टर्म में बोलते हैं, जनरल टर्म के अंदर हम मॉनिटर बोलते हैं, ठीक है। लेकिन इसका जो टेक्निकल वर्ड होता है वो होता है वीडीयू, विजुअल डिस्प्ले यूनिट, ठीक है। अब जो ये, अ, मॉनिटर्स होते हैं ये भी अलग-अलग टाइप के होते हैं। सबसे पहले इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं। It is also called as VDU, visual display unit, provide soft copy output. अब सॉफ्ट कॉपी आउटपुट का मतलब है इस टाइप का आउटपुट जिसको आप टच नहीं कर सकते। सॉफ्ट कॉपी जो भी आपको मॉनिटर में दिखाई देता है बेटा, जो भी विजिबल होता है मॉनिटर में, उसको आप टच नहीं कर सकते हो। That's why that is called as a soft copy output. अब अलग-अलग टाइप के मॉनिटर्स होते हैं, आपने देख रखा होगा। मॉनिटर की हम बात करें तो मॉनिटर, मॉनिटर पहले आते थे बेटा CRT monitor, CRT monitor, cathode, cathode rays tube. बहुत सी बार ये एनसीओ, यूसीओ, आईआईओ वगैरह के अंदर ये पूछा जाता है सीआरटी की फॉर्म, फॉर्म कैथोड रेज ट्यूब। तो जो पुराने टीवीज वगैरह जो भी आपने देखे होंगे मॉनिटर जिनके पीछे से, अ, एक शेप सा बाहर निकला हुआ रहता है, ठीक है, तो वो होते थे कैथोड रेज ट्यूब। इसके बाद आए हमारे पास टीएफटी, टीएफटी मॉनिटर। अब टीएफटी मॉनिटर टू टाइप के थे, एक तो होते हैं एलसीडी और दूसरा होता है एलईडी, ठीक है।
एलसीडी की फुल फॉर्म होती है liquid crystal display, liquid crystal display. और एलईडी की फुल फॉर्म होती है light emitting diodes, light emitting diodes. तो ये तीन टाइप के हम क्या यूज करते हैं, मॉनिटर्स यूज करते हैं। ये आउटडेटेड हो चुके हैं, अब ये वाले मॉनिटर्स हमको नहीं दिखाई देते हैं, ठीक है। और अब जो सबसे ज्यादा चलते हैं एलईडीज चलते हैं बेटा, ठीक है। और एलईडी के अंदर भी ओएलईडी आने लग गया है, इसका एडवांस वर्जन, ठीक है। तो यहाँ तक समझ में आ गया आप लोगों को? ओके, अब बात करते हैं हम स्पीकर्स की। स्पीकर किस टाइप का आउटपुट जनरेट करता है? ऑडियो आउटपुट। स्पीकर्स किस टाइप का आउटपुट जनरेट करता है बेटा? It provides audio output to the users, ठीक है। चाहे आप ईयरफोन यूज करो, चाहे आप स्पीकर यूज करो, चाहे हेडफोन यूज करो, कुछ भी करो, they will provide what? Audio output, ठीक है। And the next one is the projector. Projector का क्या काम होता है? It takes images generated by a computer and reproduce them by projection on screen, wall or another surface. तो बात करें बेटा, तो जो ये प्रोजेक्टर है, सबसे पहले जो प्रोजेक्टर मैंने देखा था वो देखा था थिएटर्स के अंदर, जहाँ पे मूवी देखने जाते हैं, पीछे की साइड में एक प्रोजेक्टर लगा रहता है जिसका प्रोजेक्शन सामने एक बड़े सी स्क्रीन या फिर कर्टन जिसे बोलते हैं उसके ऊपर होता है और वहां पे डिस्प्ले नजर आता है। तो जब भी बड़ी बड़ी जो बिग क्लासरूम्स होते हैं, मीटिंग्स होती है, या फिर इस टाइप की जो भी गैदरिंग होती है जहां पे लार्ज क्लाउड को, मास क्लाउड को प्रेजेंटेशन देनी होती है, रिप्रेजेंट करना होता है, तब हम क्या करते हैं, प्रोजेक्टर का यूज करते हैं, ठीक है, ताकि पूरी की पूरी जितनी भी गैदरिंग है, जितने भी ऑडियंस है, उन सबको इजीली आउटपुट नजर आ सके। इसके बाद बात करते हैं बेटा प्रिंटर्स। जो ये प्रिंटर्स होते हैं, हमने जैसे मॉनिटर के अंदर देखा था, monitor soft copy output provide करता है, जो प्रिंटर होते हैं ये हमारे हार्ड कॉपी आउटपुट प्रोवाइड करता है, हार्ड कॉपी आउटपुट प्रोवाइड करता है। मतलब जो भी जो भी आउटपुट जनरेट होगा वो किसके ऊपर जनरेट होगा, पेपर के ऊपर जनरेट होगा। That's why it is called as a hard copy output, hard copy output. Okay, अब देखो यहाँ पे भी हार्ड जो हमारे प्रिंटर्स होते हैं वो अलग-अलग टाइप के होते हैं। बेसिकली यहाँ पे जो आपका सिलेबस है इसके अंदर थ्री टाइप्स के प्रिंटर्स को डिफाइन किया गया है। सबसे पहले है आपका dot matrix printer. Dot matrix printer क्या होता है बेटा? It contains movable print head with pins that strike the ribbon, placing a dot on the paper with hundreds of dots forming images. अब देखो यहाँ पे जो डॉट मैट्रिक्स होता है, कभी आपने रेलवे रिजर्वेशन वगैरह का टिकट वगैरह देखा हो, ठीक है, या फिर हॉस्पिटल से जो प्रिस्क्रिप्शन वगैरह जनरेट होता है, मेडिकल से जो रिसीट जनरेट होती है, तो वहां पे जो आता है वो इस टाइप से डॉट की फॉर्म में आता है, इस टाइप से, जैसे मैं इस, इस टाइप से, जस्ट अ मिनट, ये इस टाइप से डॉट डॉट की फॉर्म में ये आउटपुट जनरेट होता है। और जब ये नॉइजी भी होता है, जब भी प्रिंट आउट जनरेट होता है डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर पे, कच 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 इस टाइप की एक आवाज जनरेट होती है। That's why it is called as a noisy printer. Okay, और जो इसकी स्पीड है सबसे इंपॉर्टेंट है, इसकी स्पीड क्या होती है, कैरेक्टर पर सेकेंड, ठीक है। नेक्स्ट आता है बेटा आपका inkjet printer. Inkjet printer क्या करते हैं बेटा, it prints by spraying small stream of quick drawing ink. तो बेटा ये इंकजेट प्रिंटर होते हैं, इसके अंदर कार्ट्रेज होती है। क्या होती है? कार्ट्रेज, एक तरह से बॉटल्स होती है जिसके अंदर क्या होता है, इंक्स होती हैं। बेसिकली तीन टाइप्स के जो कलर्स होते हैं, थ्री बेसिक कलर्स होते हैं, व्हाइट और ब्लैक को छोड़ के, व्हाइट और ब्लैक के अलावा तीन और कलर होते हैं। एक होता है रेड, एक होता है ग्रीन और एक होता है ब्लू। तो जितने भी कलर्स होते हैं वो इन्हीं से मिलकर बने होते हैं। Three basic colours are red, green and blue. तो ये तीन टाइप के कार्ट्रिज इसमें होती है, ब्लैक कलर अलग से, ब्लैक कलर की ओर होती है, तो इनसे मिलकर सारे कलर्स बनते हैं, ठीक है। The speed of this printer is LPM, lines per minute, ठीक है। इसकी थी कैरेक्टर पर सेकंड, इसकी है लाइन पर मिनट। और सबसे लास्ट में आता है सबसे एडवांस printer that is called laser printer. It uses laser technology to print images on the paper. तो इसके अंदर कोई इंक वगैरह यूज नहीं होता, कोई इंक स्प्रेड नहीं होती है। इसके अंदर क्या, कौन सी टेक्नोलॉजी यूज होती है? लेजर टेक्नोलॉजी होती है। It gives best quality output and the most expensive. तो ऑब्वियस बात है, जो प्रिंटर बेस्ट क्वालिटी आउटपुट देगा, जिसकी स्पीड फास्ट होगी, तो वो एक्सपेंसिव भी होगा। ठीक है, speed is page पर मिनट। अब ये देखो यहाँ पे क्या था बेटा, लाइन पर मिनट था, इसका जो आउटपुट जनरेट हो रहा था वो लाइन पर मिनट है, और इसकी स्पीड इतनी फास्ट है कि ये पेज पर मिनट इसकी, यहां तक समझ में आ गया। आगे बढ़ते हैं। इसके बाद आता है बेटा प्लॉटर्स। प्लॉटर्स क्या होते हैं, ठीक है। अब जो प्रिंटर्स होते हैं, प्रिंटर्स पे हम एक particular साइज का ही प्रिंट आउट प्रोड्यूस कर सकते हैं, लेकिन जब बात आती है बड़े-बड़े बैनर्स की, पोस्टर्स की, वॉलपेपर्स की, आ, इस टाइप्स के जितने भी बड़े-बड़े होते हैं, विनाइल्स वगैरह, जो बड़े-बड़े जो आप पोस्टर्स वगैरह देखते हो एडवर्टीजमेंट वगैरह के, तो वो कहाँ जनरेट होते हैं, वो होते हैं हमारे प्लॉटर्स के ऊपर। This output device is for making large paper drawing such as construction map and engineering drawings. तो किसी भी टाइप का आपको बड़े-बड़े मैप्स, कभी आपने कंस्ट्रक्शन मैप देखे हो तो खूब बड़े-बड़े मैप्स होते हैं, ठीक है, तो वो प्रोड्यूस कहाँ होंगे, वो होंगे हमारे प्लॉटर्स के ऊपर। ये कितने टाइप के होते हैं बेटा? सबसे पहले होता है drum, flat bed and inkjet. आपको ये याद रखना है, how many types of plotters are there? Three types of plotters, drum plotter, flat bed plotter and inkjet plotter. सबसे फर्स्ट आता है बेटा आपका drum plotter. It contains drum और roller on which a paper is placed and the drum rotate back and forth to produce the graph on the paper. तो ये देखो बेटा, ये ड्रम है जिसके ऊपर आपका पेपर, पेपर भी हो सकता है या दूसरी कोई सी भी शीट वगैरह भी हो सकती है। तो ये रोलर इस टाइप से राइट टू लेफ्ट इस टाइप से ये, अ, मूव करता है और आउटपुट को जनरेट करता है। It is use to plotting earthquake activities. तो अर्थक्वेक एक्टिविटीज होती है, कितना रिएक्टर का आपके अर्थक्वेक था, ये सब नोट करने के लिए इसका यूज किया जाता है। सेकंड है फ्लैट बेड प्लोटर। तो हमने पहले देखा है flat bed printer. Flat bed printer में क्या होता था, एक ग्लास प्लेट होती थी जिसके ऊपर हम ऑब्जेक्ट को प्लेस करते थे, नीचे से एक लेजर बीम आती थी और उससे आपका आउटपुट क्या होता था, स्कैन होके हमारे कंप्यूटर के अंदर स्टोर हो जाता था इन द इमेज फॉर्मेट। ऐसा ही सेम इसके अंदर है बेटा, ये देखो एकदम फ्लैट है, This plots on a paper that is spread and fixed over a rectangular flatbed table. तो जो भी, जो भी ऑब्जेक्ट है जिसका प्रिंट आउट आपको जनरेट करना है उसको हम कहाँ पे प्लेस कर देते हैं, इस टेबल के ऊपर। It is use to design of car, shops, aircraft, building, highways. तो इस टाइप की जितनी भी डिजाइन्स होती है कार्स की, शॉप की, या फिर आपका जो घर का जो फ्रंट एलिवेशंस वगैरह होता है, शॉप का फ्रंट एलिवेशंस होता है, तो इन सब के लिए कौन सा फ्लैट बेड प्लॉटर यूज में होता है। द थर्ड और the last plotter is inkjet. This plotter creates an image by spraying small droplets of ink on the paper. तो ये इंकजेट जो हमारा प्रिंटर था, इंकजेट जो हमारा प्रिंटर था, उसी की तरीके से ये वाला इंकजेट प्लॉटर यूज करता है। It is use to design banners, billboards and road signs. तो ये आपका प्लॉटर वाला टॉपिक कंप्लीट हो गया है। अब बात आती है थ्री डी प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी की, लेकिन उसके अलावा मैं आपको यहाँ पे ये बताना चाहता हूँ कि जितने भी इनपुट डिवाइसेस और आउटपुट डिवाइसेस हमने पढ़े, इनके अलावा भी कुछ और भी इनपुट और आउटपुट डिवाइसेस होते हैं। जैसे अगर मैं बात करूं यहाँ पे इनपुट डिवाइस की, इनपुट डिवाइस की, तो एक होता है माइक्रोफोन, जो हमारे माइक्रोफोन या फिर इसको हम शॉर्ट टर्म में बोलते हैं माइक। तो ये भी क्या होता है बेटा, ऑडियो इनपुट डिवाइस है। ये क्या है आपका ऑडियो इनपुट डिवाइस है। इसके अलावा आपके पास होता है, अ, बाइनरी कोड रीडर, BCR, यानी कि बाइनरी कोड रीडर या फिर बार कोड रीडर, ये हम पढ़ चुके हैं। OMR, OMR, optical, optical mark reader, optical mark reader, ठीक है, जो आप एग्जाम वगैरह देते हो जिसके अंदर आपके पास 4 या 5 ऑप्शन जो भी होते हैं जिनमें से 1 को टिक करना होता है, तो वो जो शीट होती है उसको बोलते हैं OMR sheet, ठीक है। और जो मशीन होती है जिसके अंदर उस शीट को इंसर्ट किया जाता है, that is called as a OMR। तो ये कुछ और भी थे बेटा, एक होता है OCR, OCR optical character reader, optical character रीडर, तो ये भी आपका इनपुट डिवाइस हो जाए। तो ये वो इनपुट डिवाइसेस थे जो हमने कवर नहीं किए थे। इसके अलावा एक होता है light pen, L I G H, light pen. Light pen आपने देखा होगा कि बहुत सी बार पीपीटी वगैरह चलती है तो हम काफी दूर से ही उसके अंदर, अ, बटन्स वगैरह होते हैं जिनको प्रेस करके हम स्लाइड्स को चेंज कर सकते हैं। उसके अंदर लेजर लाइट्स होती है जिसके थ्रू हम किसी भी ऑब्जेक्ट को या किसी भी लाइन को मार्क कर सकते हैं। तो these are this, these are some other kind of input devices जो हमारे बुक के अंदर या हमारे सिलेबस में नहीं दिए हुए थे, लेकिन ये मैं आपको अलग से समझा रहा हूँ। इसके अलावा कुछ आउटपुट डिवाइसेस भी हैं जो हमारी बुक के अंदर कवर नहीं है, तो उनको भी मैं यहाँ पे आपको समझाता हूँ। जैसे सबसे पहले हो-, आपके पास आता है आ, एक मिनट, प्लॉटर, प्रिंटर, मॉनिटर और स्पीकर हम कर चुके हैं, प्रोजेक्टर। ओके, तो जो भी थे वो मैं इसके अंदर कवर कर चुका हूँ। इसके अलावा कोई भी आउटपुट डिवाइसेस यहाँ पे नहीं है, तो यहाँ से इसको रब कर देते हैं हम। अब बात करते हैं बेटा थ्री डी प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी की। तो जो नेक्स्ट आउटपुट डिवाइस में जो आपको बताना चाह रहा था वो यही था three D printer. Three D printer क्या होता है बेटा? थ्री डी प्रिंटर से पहले हमको थ्री डी स्कैनर को समझना होगा। थ्री डी प्रिंटर से पहले हमको थ्री डी स्कैनर को समझना होगा। तो three D printing technology is changing the way we produce object from tools and toys, clothing and even body parts. तो बेटा क्या है कि थ्री डी प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी का यूज करके हम क्या करते हैं, कोई भी ऑब्जेक्ट को क्रिएट कर सकते हैं, चाहे वो टॉयज हो, कोई क्लोथिंग्स हो, ठीक है, या फिर कोई बॉडी पार्ट्स हो, ठीक है। Three D printing tech is a part of process known as additive manufacturing. ये सबसे इंपॉर्टेंट वर्ड है जो एग्जाम के अंदर पूछा जाता है कि थ्री डी प्रिंटिंग जो टेक्नोलॉजी होती है वो कौन से प्रोसेस का पार्ट होती है, तो हम बोलेंगे एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग। क्या होता है एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग, मैं बताता हूं। Here object is create by adding material layer by layer. अब क्या होता है बेटा, मान लो कि ये पेन है, इसको, इसका क्या करना है, मेरे को थ्री डी प्रिंटिंग क्रिएट करनी है। तो सबसे पहले क्या होगा बेटा, थ्री डी प्रिंटिंग स्कैनिंग के थ्रू इसकी थिकनेस, इसकी हाइट, ठीक है, इन सबको मेजर किया जाएगा और मेजर करने के बाद इसकी थिकनेस के अकॉर्डिंग जो लेयर, जैसे प्लास्टिक, जो मटेरियल थ्री डी प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी में यूज होता है वो होता है प्लास्टिक। प्लास्टिक क्यों यूज लेते हैं? क्योंकि प्लास्टिक को हम क्या करके हीट करके, गर्म करके इजीली मोल्ड कर सकते हैं। तो अब क्या होगा कि इस पेन की जितनी थिकनेस होगी उतना, उतनी टाइम ये इस टाइप से लेयर ऐड होती चली जाएगी। इस टाइप से लेयर क्या होती चली जाएगी बेटा, ऐड होती चली जाएगी। इसी वजह से इसको बोला जाता है, इस वजह से इसको बोला जाता है एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग। तो जितनी थिकनेस होती है आपके ऑब्जेक्ट की उसके अकॉर्डिंग क्या होता है बेटा, यहाँ पे आपका लेयर ऐड होती चली जाती है। इस that's why it is called as a additive manufacturing. Additive manufacturing allow designer to create complex part, machines, aeroplane and car. तो बेटा अब मान लो कि आपके पास कोई, आ, कोई आप कुछ क्रिएट कर रहे हो, मैकेनिकल वर्क कर रहे हो और आपके उस पास कोई नट वगैरह या बोल्ट था वो आपके पास अवेलेबल नहीं है और आपको बहुत अर्जेंट तो आप क्या करोगे कि कोई एक बेल्ट जो पहले से आपके पास अवेलेबल है उसका आप क्या करोगे, थ्री डी प्रिंटिंग के थ्रू उसको हैंड टू हैंड क्रिएट करोगे और आप उसको यूज ले लोगे। तो इस टाइप से यहाँ पे बहुत सारे कार्स या एरोप्लेन्स इनके डिजाइन इतने कॉम्प्लेक्स होते हैं कि उनको हम मैन मेड क्रिएट नहीं कर सकते, ह्यूमन क्रिएट नहीं कर सकते, लेकिन मशीन्स यानी कि थ्री डी प्रिंटर के थ्रू आप इजीली उनको क्रिएट कर सकते हो। The most common material used in three D printing is plastic. मैंने पहले ही बता दिया कि प्लास्टिक को क्यों यूज लेते हैं, but the use of other material allow the creation of some amazing product. तो और भी बहुत सारे प्रोडक्ट जैसे नाइलॉन वगैरह इस टाइप के जो प्रोडक्ट मटेरियल्स होते हैं वो यूज हो सकते। In the medical world, doctors can 3D print small body parts like ear, noses by using patient cells. तो अभी कुछ टाइम पहले सुना था कि चाइना वगैरह के अंदर थ्री डी प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी का यूज करके ईयर, ठीक है, ये सब भी क्रिएट कर दिए गए हैं। Some surgeons have even tested 3D printing organs for transplant. तो जब क्रिएट करे हैं तो कुछ सर्जन्स ने इनको ट्रांसप्लांट भी किया है, कहाँ पे किया है इसके बारे में, ठीक है, आप एक बार रिसर्च करना यूट्यूब पे, गूगल पे कि थ्री डी प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी के थ्रू जो भी पेशेंट सेल से जो भी ऑर्गन्स क्रिएट किए गए हैं वो कहाँ ट्रांसप्लांट किए गए हैं, कैसे किए गए हैं, आपको गूगल वगैरह पे ये बहुत इजीली मिल जाएगा। ओके, तो यहाँ पे देखो बेटा step to print three D printing technology. Three D printing technology की जो स्टेप्स है, what are they? The first step in three D printing is to create the blueprint of object you want to use print using a computer. अब ये ब्लूप्रिंट का मतलब क्या है? ब्लूप्रिंट का मतलब ये है कि जिस भी ऑब्जेक्ट को आप क्रिएट करना चाह रहे हो उस ऑब्जेक्ट का सबसे पहले आप स्कैन करोगे, ठीक है। ज-, जैसे इस पेन को आप, इस पेन का आपको क्या करना है, थ्री डी प्रिंटिंग निकालनी है, तो सबसे पहले ये स्कैन होगा, ठीक है। जो थ्री डी प्रिंटर होता है बेटा वो अलग-अलग साइज का हो सकता है। हो सकता है कि आपको आपके घर को, आपका जो पूरा का पूरा घर है उसको, उसका एक मॉडल क्रिएट करना है सेम एज इट इज, ठीक है। तो आप क्या करोगे, आपके पास इतना बड़ा थ्री डी प्रिंटर होना चाहिए, ठीक है, कि वो उस पूरे के पूरे आपके घर को क्या कर सके, स्कैन कर सके। सेकंड है, the finalized drawing is imported into some special software that prepare it in format that is understood by the three D printer. तो ऑब्वियस बात है बेटा, किसी भी हार्डवेयर को वर्क कराने के लिए, किसी भी हार्डवेयर को वर्क कराने के लिए हमारे कंप्यूटर में उससे रिलेटेड ड्राइवर या सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करना होता है, तभी वो वर्क करता है। जैसे आप पेन ड्राइव को अटैच करोगे तो वहां पे लिखा जाएगा इंस्टॉलिंग सॉफ्टवेयर। आपने कोई नया, अ, प्रिंटर या फिर स्कैनर को इंस्टॉ-, अपने कंप्यूटर से कनेक्ट करा तब भी वहां पे लिखा जाएगा इंस्टॉलिंग ड्राइवर्स या फिर इंस्टॉलिंग सॉफ्टवेयर्स। तो इसी टाइप से जब भी आप three D printing technology use करोगे और उस प्रिंटर को यूज करोगे तो उससे रिलेटेड सॉफ्टवेयर आपका अंदर इंस्टॉल होगा। The three D printer is set up to allow solid object to be made. तो ऑब्वियस बात है, थ्री डी प्रिंटर के थ्रू आप क्या कर सकते हो, सॉलिड ऑब्जेक्ट को क्रिएट कर सकते हो। The solid object is built up layer by layer. अब ऑब्वियस बात है कि सॉलिड ऑब्जेक्ट है तो वो लेयर बाय लेयर, ठीक है, एक लेयर जैसे एक लेयर क्रिएट हुई, फिर इसकी थिकनेस और इंक्रीज करनी है तो फिर एक और लेयर हो जाएगी, ठीक है, इस टाइप से layer by layer. This can take several hours depending on the thickness of the layer, the material used and the size of the final object. तो ये कितना टाइम लग सकता है बेटा इसको क्रिएट करने में, डिपेंड करता है कि आप किस टाइप का ऑब्जेक्ट क्रिएट करना चाहते हो और जिस ऑब्जेक्ट को आप क्रिएट करना चाहते हो उसकी साइज कितनी बड़ी है, उसकी थिकनेस कितनी ज्यादा है, आप किस टाइप का मटेरियल यूज ले रहे हो, ये सब उसके ऊपर डिपेंड करता है कि आपका टाइम कितना लगेगा। इसके बाद बात करते हैं बेटा प्रोसेसिंग डिवाइस की। प्रोसेसिंग डिवाइस क्या होता है?
Okay, the central processing, अब मैंने आपको बोला था प्रोसेसिंग डिवाइस सिर्फ एक होता है, that is called CPU. The central processing unit और the CPU is the processing device of the computer. It is called the brain of the computer. It make all the required calculation, processing data into formation. It control all the input and output devices. CPU जो होता है, हमको अभी तक ये पता था कि सीपीयू क्या होता है, ब्रेन ऑफ द कंप्यूटर होता है, लेकिन एक्चुअल में CPU is the collection of control unit, ALU arithmetic logical unit and primary memory. ठीक है, कैसे काम करता है बेटा ये? सबसे पहले जो इनपुट होता है, हमने पहले पढ़ा है कि जितने भी इनपुट डिवाइसेस होते हैं, जितने भी इनपुट डिवाइसेस होते हैं, इनके थ्रू डेटा जो होता है, डेटा जो होता है वो कहाँ जाता है? कंप्यूटर में जाता है। ठीक है, कंप्यूटर में कहाँ जाएगा? वो सबसे पहले मेमोरी के पास जाएगा बेटा। जब तक कोई डेटा मेमोरी में सेव होगा ही नहीं, वो प्रोसेसिंग कैसे कर सकता है? मान लो कि मैंने आपसे बोला टू प्लस थ्री, अब टू प्लस थ्री जो मैंने बोला वो एक डेटा था, वो सबसे पहले आप, आपकी मेमोरी में जाएगा टू प्लस थ्री। ठीक है, इनपुट डिवाइस क्या था आपका? ईयर। आपका इनपुट डिवाइस क्या था? ईयर। यहां से आपने सुना, आपकी मेमोरी के अंदर टू प्लस थ्री गया और वहां पे आपके ब्रेन में जाके, यानी कि यहाँ प्रोसेसर के पास जाके, यहाँ प्रोसेसर के पास गया। ठीक है, प्रोसेसर ने ये डिसाइड करा, ये कंट्रोल यूनिट ने इसको सबसे पहले एएलयू के पास भेजा। क्यों? क्योंकि जो टू प्लस थ्री था ये क्या है? मैथमेटिकल एक्सप्रेशन है, यानी कि मैथ्स है ये। ठीक है, और जो हमारा एएलयू है, अर्थमेटिक लॉजिकल यूनिट, ये क्या काम करता है? जितने भी मैथमेटिक्स, मैथमेटिकल एक्सप्रेशंस होते हैं, यानी कि अरिथमेटिक जितनी भी कैलकुलेशन होती है या फिर लॉजिकल कैलकुलेशन होती है, उनको कौन परफॉर्म करता है? एएलयू करता है। तो कंट्रोल यूनिट ने इस डेटा को किसके पास भेजा? मैथ्स के लिए। ठीक है, मैथ्स कैलकुलेशन के लिए। अब आपके कैलकुलेशन परफॉर्म हुई two plus three equals to five. अब ये जो फाइव है ये वापस से आपकी मेमोरी के अंदर आ चुका है। ये वापस से कहां पे आ चुका है बेटा? आपकी मेमोरी के अंदर आ चुका है, मेमोरी में आ चुका है। अब मैं आपको कमांड दूंगा कि जो ये फाइव है, ये फाइव किस टाइप से आउटपुट जनरेट होना चाहिए, ये आप बोल के आउटपुट जनरेट करोगे या फिर लिख के करोगे या फिर किसी आ, कोई साइन के थ्रू इस टाइप से इसे बोल के करोगे। मैं बोलता हूं कि नहीं, मुझे किसके ऊपर चाहिए ये आउटपुट, ये चाहिए मेरे को मॉनिटर के ऊपर। तो ये यहाँ पे आएगा और मॉनिटर के थ्रू ये कहाँ पे आपको शो कर देगा, फाइव मॉनिटर पे कर देगा। ठीक है, अगर मैं बोलता कि नहीं मेरे को प्रिंट आउट चाहिए हार्ड कॉपी, तो वो प्रिंटर के थ्रू आ जाता।
समझ में आ गया? तो this is the processing that is done in CPU. सबसे पहले डेटा आता है और जो डेटा आया और जो भी आउटपुट यहाँ पे प्रिंटर, मॉनिटर, स्पीकर, स्पीकर के थ्रू आएगा, इसको हम बोलेंगे इंफॉर्मेशन। क्या बोलेंगे इसको हम? इंफॉर्मेशन बोलेंगे। समझ में आ गया बेटा? ओके, ये देखो यहाँ पे हमने इसको डिस्क्राइब कर रखा है। सबसे पहले बात करते हैं ALU अरिथमेटिक लॉजिकल यूनिट की। It perform all the arithmetic computation, logical operation, it perform the mathematic calculation involving addition, subtraction, division, multiplication, logical always as well as relational operation such as and और ग्रेटर देन, लेस देन एटसेट्रा। तो बेटा ये जो आपके हैं डिवीजन, सब्ट्रैक्शन, एडिशन, मल्टीप्लिकेशन, ये तो हो गए आपके अरिथमेटिक, ये तो क्या हो गए आपके अरिथमेटिक हो गए। लेकिन जो लॉजिकल है, जो लॉजिकल है, मैंने बोला इफ, मैंने बोला if A is greater than B तो व्हाट विल बी हैपन, तो दिस टाइप के जो एक्सप्रेशन होंगे इनको हम बोला जाएगा लॉजिकल एक्सप्रेशन। ओके, इसके बाद आता है बेटा सीयू, कंट्रोल यूनिट क्या करता है? कंट्रोल यूनिट काम करता है बेटा कि ज-, जो डेटा होता है उसको इनपुट डिवाइस से प्रोसेसिंग में ले जाने का, मेमोरी यूनिट में ले जाने का, मेमोरी यूनिट से एएलयू के पास ले जाने का, एएलयू से वापस से मेमोरी यूनिट में लाने का और मेमोरी यूनिट से आउटपुट डिवाइस में, यानी कि ये, ये गाइड करता है डेटा को। It control and coordinate the activities of all uh, the other in its uh, computer system. It control all the operation of the computer. It decode instruction, determine the storage of the instruction and data. It take all the, it takes the data to ALU and from ALU to memory and then to output unit. तो कंट्रोल यूनिट का काम क्या है? जो डेटा इनपुट से आया वो सबसे पहले सीयू के पास आएगा, कंट्रोल यूनिट के पास आएगा, वो कहां पे लेके जाएगा? मेमोरी के पास लेके जाएगा। फिर पता चला कि जो ये हमारा डेटा था ये किस टाइप का था, ये अरिथमेटिक था, यानी कि इसके ऊपर मैथमेटिकल कैलकुलेशन परफॉर्म होनी थी। तो वो डेटा किसके पास गया? वो गया एएलयू के पास। लेके कौन गया उसको? कंट्रोल यूनिट लेके गया। वहां पे वो परफॉर्म हुआ। उसके बाद टू प्लस थ्री फाइव आ गया, फाइव को वापस से कंट्रोल यूनिट किसके पास लेके आई? मेमोरी के पास लेके आई, और फिर मेमोरी के बाद वो आउटपुट डिवाइस के पास लेके जाएगी। तो ये जितना भी कोऑर्डिनेशन होगा, ये जितनी भी एक्टिविटीज होगी, इनपुट डिवाइस, प्रोसेसिंग, आउटपुट, इन सब का कोऑर्डिनेशन कौन परफॉर्म करता है? सीयू करता है, कंट्रोल करने का काम करता है, किसको कहां ले जाना है, इसके बाद आता है मेमोरी। तो आपको मेमोरी से पता चल जाता है कि मेमोरी का सिर्फ काम एक ही है, डेटा को स्टोर करने का। जब भी वर्ड आ जाता है मेमोरी, मतलब डेटा स्टोर करने का काम करेगी। मेमोरी यूनिट या फिर MU, it is an important part of computer system. Memory unit receive data, hold it, then deliver it according to the instruction from the control unit. तो मेमोरी यूनिट क्या कर रही है कि डेटा को होल्ड करके रख रही है, ठीक है, जब तक उससे ये नहीं बोला जाएगा कि इसको आप डिलीवर करो, जब तक कंट्रोल उस यूनिट उससे ये नहीं बोलेगा इसको आउटपुट देना है, तब तक वो आउटपुट नहीं देगी। ओके, इसके बाद बात करते हैं बेटा स्टोरेज डिवाइस या फिर मेमोरी डिवाइस। इसको हम क्या बोलते हैं, मेमोरी डिवाइस भी बोलते हैं, मेमोरी डिवाइस भी बोलते हैं या फिर कंप्यूटर मेमोरी भी बोलते हैं, कंप्यूटर मेमोरी भी बोलते हैं। तो बात करते हैं क्या काम करेगा स्टोरेज डिवाइस या मेमोरी डिवाइस या कंप्यूटर मेमोरी, काम क्या करेगी, डेटा को स्टोर करने का काम करेगी। सिंपल सी बात है। Storage device enable you to store data and information in them. Okay, जितना भी डेटा जाएगा और जो इंफॉर्मेशन होगी वो स्टोरेज डिवाइसेस में स्टोर होगी। The storage device of computer is known as a computer memory. मैंने यहाँ पे भी लिख दिया बेटा कि जो स्टोरेज डिवाइसेस होते हैं इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम मेमोरी डिवाइस भी बोलते हैं और स्टोरेज डिवाइस को हम कंप्यूटर मेमोरी भी बोलते हैं। अब बात करें कंप्यूटर मेमोरी दो टाइप की होती है बेटा, एक होती है आपकी प्राइमरी मेमोरी, एक होती है सेकेंडरी मेमोरी। ध्यान से देखना बेटा, ये बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। प्राइमरी मेमोरी क्या होती है, जो मेमोरी आपके कंप्यूटर में इंटरनल फिट होती है, जो मेमोरी आपके कंप्यूटर के अंदर इंटरनली फिट होती है उसको हम प्राइमरी मेमोरी बोलते हैं। और जो सेकेंडरी मेमोरी होती है ये कंप्यूटर के बाहर रहती है, ठीक है। प्राइमरी मेमोरी को हम इंटरनल मेमोरी भी बोलते हैं, इसके कुछ नाम है। प्राइमरी मेमोरी को हम बोलते हैं इंटरनल मेमोरी, या फिर इसका दूसरा जो नाम है प्राइमरी मेमोरी का, इसको हम बोलते हैं मेन मेमोरी भी बोलते हैं, मेन मेमोरी भी बोलते हैं, ठीक है। इसी टाइप से जो सेकेंडरी मेमोरी होती है इसको हम बोलते हैं, इंटरनल की जगह क्या हो जाएगा बेटा, ये एक्सटर्नल मेमोरी भी बोलते हैं, या फिर इसको हम बोलते हैं ऑक्सिलरी मेमोरी, ऑक्सिलरी मेमोरी भी इसको बोला जाता है। तो ये आपको याद रखना है बेटा कि मेन मेमोरी मतलब प्राइमरी मेमोरी, इंटरनल मेमोरी भी प्राइमरी मेमोरी होती है, लेकिन अगर आपसे बोला जाए सेकेंडरी मेमोरी को क्या क्या बोलते हैं, एक्सटर्नल मेमोरी भी सेकेंडरी मेमोरी को बोलते हैं, ऑक्सिलरी मेमोरी भी सेकेंडरी मेमोरी को बोलते हैं। अब जो प्राइमरी मेमोरी होती है ये दो पार्ट में डिवाइड है, एक तो है आपकी रैम और एक आपका है रोम, ठीक है। अभी तक आपने जो बात करी है तो हमको रैम और रोम के क्या एब्रीविएशन तो सबको पता है, random access memory, read only memory, लेकिन मतलब क्या होता है अभी हम देखेंगे। इसी टाइप से जो सेकेंडरी मेमोरी डिवाइसेज है बेटा, इसके अंदर आता है आपका हार्ड डिस्क आती है, कॉम्पैक्ट डिस्क आती है, पेन ड्राइव आता है, इसके अंदर डीवीडी आती है आपकी, इसके अंदर फ्लॉपी डिस्क आती है आपकी, ठीक है, इसके अंदर मेमोरी कार्ड आता है आपका। ये सब किसके पार्ट है बेटा, ये सब हैं, या फिर ब्लू रे डिस्क, ब्लू रे, ब्लू रे डिस्क, ये सब सेकेंडरी के पार्ट होते हैं। प्राइमरी में सिर्फ रैम और रोम आती है, जबकि CD, DVD, pen drive, memory card, Blu ray, floppy वगैरह ये सब किसके पार्ट हैं बेटा, सेकेंडरी के पार्ट है। अब ये देखो, सबसे पहले बात करते हैं हम प्राइमरी की। Primary, it is often called working memory, internal memory और the main memory of the computer system. क्या बोलते हैं बेटा इसको, वर्किंग मेमोरी, इंटरनल मेमोरी या फिर main memory of the computer system. अगर ये नहीं होगी तो आपका कंप्यूटर वर्क नहीं करेगा, ठीक है। सबसे पहले आता है जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है आपका RAM. It is capable of sending receiving data at very high speed. It is temporary in nature. Temporary in nature का मतलब ये होता है बेटा कि जैसे ही आप आपके कंप्यूटर को शट डाउन करोगे वैसे ही आपका जो रैम होगी वो क्या हो जाएगी, खाली हो जाएगी, एम्प्टी हो जाएगी, उसके अंदर जितना भी डेटा होगा वो, वो क्या हो जाएगा, सब डिलीट हो जाएगा। That's why data stored in lost when the computer is switched off, so it is called as volatile memory. तो रैम को हम क्या बोलते हैं, वोलेटाइल मेमोरी भी बोलते हैं। क्यों बोलते हैं रैम को वोलेटाइल मेमोरी? क्योंकि जैसे ही आप कंप्यूटर को स्विच्ड ऑफ करते हो आपका डेटा क्या हो जाता है, डिलीट हो जाता है। ओके, इसके बाद आता है बेटा ROM. It holds instruction put by the manufacturer to operate the computer. ROM क्या होता है बेटा? एक्चुअली रोम कौन बनाता है? जो मैन्युफैक्चरर्स होते हैं। तो जब हमारा कंप्यूटर बनता है तो इसके अंदर कुछ इंस्ट्रक्शंस, कुछ इंस्ट्रक्शंस इसके अंदर लॉक कर दिए जाते हैं और इन इंस्ट्रक्शंस को हम बोलते हैं BIOS. BIOS basic input output system, basic input output system, basic input output system. जो इंस्ट्रक्शंस हमारे रोम के अंदर होते हैं बेटा, इन्हें बोला जाता है बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम। इनको कोई चेंज नहीं कर सकता है, ठीक है। अब काम क्या करते हैं बेटा ये बायोस या फिर ये इंस्ट्रक्शन क्या काम करते हैं? जब हमारा कंप्यूटर स्टार्ट होता है, जब हमारा कंप्यूटर स्टार्ट होता है तो इसको स्टार्ट होने के लिए जिन इंस्ट्रक्शंस की नीड होती है वो होते हैं हमारे बायोस। अगर ये बायोस नहीं होंगे तो हमारा कंप्यूटर स्टार्ट नहीं होगा। It is a permanent memory, ठीक है, यानी कि इसके अंदर मतलब क्या है, परमानेंट मेमोरी का मतलब क्या है, ये नॉन वोलेटाइल मेमोरी है। ये क्या है, नॉन वोलेटाइल मेमोरी है, नॉन वोलेटाइल मेमोरी है। नॉन वोलेटाइल का मतलब क्या है, वोलेटाइल का मतलब क्या था कि डेटा डिलीट हो जाता है जैसे कंप्यूटर स्विच ऑफ करोगे, और नॉन वोलेटाइल है यानी कि परमानेंट है, यानी कि अगर आप कंप्यूटर को स्विच ऑफ करते हो तब भी आपका जो डेटा है वो डिलीट नहीं होगा। इसके बाद बात करते हैं बेटा हम सेकेंडरी मेमोरी की। सेकेंडरी मेमोरी क्या होती है, अभी मैंने बोला कि ये जो सेकेंडरी मेमोरी होती है ये भी नॉन वोलेटाइल होती है। ये भी क्या होती है, नॉन वोलेटाइल होती है, नॉन वोलेटाइल होती है, या फिर इसको एक्सटर्नल मेमोरी भी बोलते हैं हम, या फिर इसको ऑक्सिलरी मेमोरी भी बोलते हैं, ठीक है। It is often called external memory of computer system. It is used to store data for long time. Long time का मतलब ये है बेटा, जब तक आप मैनुअली इसके अंदर से डेटा डिलीट नहीं करोगे तब तक डेटा डिलीट नहीं होता है। पेन ड्राइव के अंदर आपने कोई सॉन्ग या मूवी या इमेजेस रखी, आप खुद से डिलीट नहीं करोगे तो पेन ड्राइव से अपने आप डिलीट नहीं होगी। It operate at slower rate than primary memory. तो जो प्राइमरी मेमोरी थी, देखो एक बात याद रखना लाइफ में कि जब भी प्राइमरी मेमोरी वर्ड आए हमेशा प्राइमरी मेमोरी का मतलब रैम होगा।
जब भी वर्ड आए प्राइमरी मेमोरी तो आपको क्या मान के चलना है, प्राइमरी मेमोरी बोल रहा है मतलब रैम की बात कर रहा है। कोई भी इंसान अगर आपसे बोलता है प्राइमरी मेमोरी तो इसका मतलब क्या है, वो रैम है आपकी, ठीक है। हमने पढ़ा है प्राइमरी मेमोरी का मतलब में रैम और रोम दोनों होते हैं, लेकिन अगर प्राइमरी मेमोरी सिर्फ प्राइमरी मेमोरी बोला जाता है तो आपको सिर्फ रैम समझना है। Secondary memory is permanent in nature. Data is stored in secondary memory are not lost when the computer is switched off, so it is also called as non-volatile memory. तो मैंने क्या बोला बेटा कि कभी आपने पेन ड्राइव लगाया, आपने कंप्यूटर को स्विच ऑफ कर दिया तो आपका जो डेटा है वो क्या नहीं होगा, लॉस्ट नहीं होगा। That's why it is called as non volatile. It is cheaper than primary memory, यानी कि जो रैम होती है वो महँगी होती है और जो आपकी पेन ड्राइव वगैरह होती है वो बहुत सस्ती होती है। एक एग्जांपल देता हूं बेटा मैं आपको कि अगर आप एट, एट जीबी रैम लेने जाओगे, एट जीबी रैम, तो इसके लिए आपको फिफ्टीन टू ट्वेंटी थाउजेंड पे करना पड़ेगा, ठीक है। लेकिन एट जीबी का अगर आप पेन ड्राइव लेने जाओगे, ये तो है रैम और ये हम मान लेते हैं पेन ड्राइव। पेन ड्राइव को फ्लैश ड्राइव भी बोलते हैं, पेन ड्राइव को हम फ्लैश ड्राइव भी बोलते हैं। अगर आठ जीबी का पेन ड्राइव लेने जाओगे तो ये आपको मिल जाएगा टू हंड्रेड रुपीज में। ये के है टू हंड्रेड रुपीज के अंदर ये मिल जाएगा आपको, और ये फिफ्टीन टू ट्वेंटी थाउजेंड की आई। समझ में आ गया कि रैम बहुत महँगी होती है और आपका जो सेकेंडरी मेमोरी होती है वो बहुत सस्ती होती है। और ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जो रैम होती है, जो रैम होती है इसकी स्पीड बहुत फास्ट होती है, इसकी स्पीड बहुत फास्ट होती है और इसकी स्पीड बहुत स्लो होती है, ठीक है। Okay, example of secondary memory is hard disk, compact disk, CD, DVD, digital versatile disk, DVD, DVD, Blu-ray, pen drive, flash, flash drive, memory card etcetera. ये सब आपकी क्या है? ओके, अब हम बात करते हैं बेटा सॉफ्टवेयर्स की। सॉफ्टवेयर्स क्या होते हैं? Software relates to a set of program that control the computer hardware part and make them operational. मैंने पहले ही बताया बेटा सॉफ्टवेयर्स क्या होते हैं, ये आपके कंप्यूटर का इंटरनल पार्ट होते हैं जिनको आप टच नहीं कर सकते हो, फील नहीं कर सकते हो, सिर्फ इनको ऑपरेट कर सकते हो आप।
There are two types of software, एक होता है सिस्टम सॉफ्टवेयर और एक होते हैं आपके एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। मैंने आपको फर्स्ट लेक्चर में भी बताया था कि जो आपका सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है, इनका काम होता है आपके कंप्यूटर को मैनेज करने का, कंप्यूटर को मैनेज करने, जितने भी हार्डवेयर डिवाइसेज हैं इनको मैनेज करना, डेटा को ऑपरेटिंग सिस्टम तक ले जाना, प्रोसेस करना, आउटपुट डिवाइस तक ले जाना, आपके जितने भी input output device, memory device है इनको मैनेज करना, ये सब काम करता है आपके सिस्टम सॉफ्टवेयर। और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर क्या करते हैं, ये एक पर्टिकुलर टास्क परफॉर्म कर सकते हैं। जैसे मैंने पहले बताया कि अगर आपको कैलकुलेशन करनी है तो कैलकुलेटर की जरूरत है, आपको पीपीटी बनानी है पावर पॉइंट की जरूरत है, आपको डॉक्यूमेंट बनाना है आपको वर्ड की जरूरत है, आपको स्प्रेडशीट बनानी है आपको एक्सेल की जरूरत है, ठीक है। आपको पेंटिंग करनी है तो आपको कोई पेंटिंग सॉफ्टवेयर की जरूरत है, आपको वीडियो एडिटिंग करना है तो वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर आपको चाहिए। तो इस टाइप से पर्टिकुलर सॉफ्टवेयर होते हैं जो पर्टिकुलर टाइप का टास्क परफॉर्म करेंगे, मल्टीपल टास्क परफॉर्म नहीं कर सकते वो। सिस्टम सॉफ्टवेयर की बात करें, it performs the basic function that are necessary to operate a computer system. क्या करते बेटा, it perform the basic functions that are necessary. तो इनका काम क्या है, आपके कंप्यूटर को मैनेज करने का काम या ऑपरेट करने का काम होता है। सेकंड है इसका, it controls the various resources of computer system. Various resources का मतलब क्या होता है, रिसोर्सेस का मतलब क्या होता है, जितने भी इनपुट डिवाइस, जितने भी आउटपुट डिवाइस, जितने भी मेमोरी डिवाइस, जितने भी मेमोरी डिवाइस, इन सबको या फिर आपका जो सीपीयू है इन सबको जो मैनेज करेगा वो कौन करेंगे, सिस्टम सॉफ्टवेयर। तो रिसोर्सेस का मतलब input device, output device, memory device, processing device, ये होता है। एग्जाम्पल, सिस्टम सॉफ्टवेयर के एग्जाम्पल क्या है बेटा आपके, ऑपरेटिंग सिस्टम, एंटीवायरस, ड्राइवर्स। क्या होते हैं ये, ये बताता हूं मैं आप लोगों को। देखो बेटा, ऑपरेटिंग सिस्टम, ऑपरेटिंग सिस्टम आपने नाम सुना होगा विंडोज। अभी कौन सी चल रही है आपकी, विंडोज 11, ठीक है, Windows 10, Windows 8, Windows 7, Windows Vista, Windows XP, Windows 98, Windows 95, Windows DOS, ये सब क्या थे बेटा, ये सब विंडोज के वर्जन है, ये सब ऑपरेटिंग सिस्टम है, ठीक है। सबसे लेटेस्ट आपका विंडोज 11 है, इसके पहले 10 था, फिर 8 था, फिर 7 था, फिर विस्टा, एक्सपी, इस टाइप से अभी तक यहाँ तक, यहाँ तक माइक्रोसॉफ्ट ने इन सबको बनाना बंद कर दिया है। अभी सिर्फ विंडोज 8, 10 और 11 चल रहा है। इसके अलावा आपने नाम सुना होगा मैकिनटोश का, मैकिनटोश, मैकिनटोश क्या होता है बेटा? एप्पल के जितने भी कंप्यूटर्स होते हैं उनके अंदर मैकिनटोश आता है। शॉर्ट फॉर्म में इसको हम बोलते हैं मैक। इसके अलावा ऑपरेटिंग सिस्टम आते हैं, मोबाइल के भी ऑपरेटिंग सिस्टम आते हैं, मोबाइल वाले ऑपरेटिंग सिस्टम आते हैं। अगर आपके पास एंड्रॉइड, आपके पास एंड्रॉइड है तो एंड्रॉइड ऑपरेटिंग सिस्टम आएगा, एंड्रॉइड ऑपरेटिंग सिस्टम आएगा। आप सर्च करना which is the latest Android operating system, और अगर आपके पास एप्पल का फोन है तो आपके पास होगा आईओएस ऑपरेटिंग सिस्टम। तो ये क्या है? ऑपरेटिंग सिस्टम है। ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं होगा तो आपका डिवाइस काम नहीं करेगा। आपके कंप्यूटर, हम बोलते हैं ना, हमारे कंप्यूटर से विंडोज उड़ गई, उड़ गई, अब क्या कुछ नहीं कर सकते। आपके पास मोबाइल है लेकिन उसके अंदर एंड्रॉइड या फिर आईओएस ही नहीं है तो क्या मतलब है वो? वो सिर्फ डब्बा है, डब्बा। ओके, बोलते हैं ना डब्बा है डब्बा, अंकल का टीवी डब्बा। तो यहाँ पे ऑपरेटिंग सिस्टम होना बहुत जरूरी है। ओके, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर की हम बात करते बेटा, ये एक मिनट आपको ड्राइवर्स के बारे में भी बताता हूं। ड्राइवर्स क्या होते हैं बेटा? ड्राइवर्स, ड्राइवर्स क्या होते हैं? ये ड्राइवर्स को हम बोलते हैं dot D L L files, dot D L L files, drivers. देखो बेटा, आप जब भी कोई नया पेन ड्राइव या नया हार्डवेयर अपने मोबाइल, अपने कंप्यूटर से कनेक्ट करते हो तो वहां पे आता है installing, installing device drivers, installing device drivers, यानी कि जितने भी हार्डवेयर होते हैं बेटा उनको वर्क कराने के लिए जिस सॉफ्टवेयर की जरूरत होती है उसको हम बोलते हैं डिवाइस ड्राइवर्स। आप कोई भी नया हार्डवेयर अपने कंप्यूटर के अंदर फिट करोगे, कनेक्ट करोगे तो आपको उसका ड्राइवर इंस्टॉल करना पड़ेगा। ड्राइवर इंस्टॉल नहीं करोगे आप तो आप न तो कोई डिस्प्ले देख सकते हो, ना आपका माउस काम करेगा, ना आपका कीबोर्ड काम करेगा, ना आपका, अ, स्पीकर काम करेगा। तो जो भी आप डिवाइस कनेक्ट कर रहे हो उन सबके ड्राइवर्स आपके कंप्यूटर में होना जरूरी होते हैं।
ओके, इसके बाद एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर की बात करते हैं। It consist of program that are design to do specific task such as payroll inventory, word processing, graphics, spreadsheet, desktop publication. तो ये अभी आपको मैंने बताया कि जब भी आपको कोई particular टास्क परफॉर्म करना है तो उस particular सॉफ्टवेयर को आपको इंस्टॉल करना होगा। ये देखो बेटा, सिस्टम सॉफ्टवेयर कौन-कौन से होते हैं, ऑपरेटिंग सिस्टम जो अभी मैं आपको बता ही चुका हूं, यूटिलिटी प्रोग्राम्स क्या होते हैं, या फिर लैंग्वेज ट्रांसलेटर क्या होते हैं। सबसे पहले लैंग्वेज ट्रांसलेटर की हम बात करते हैं, ठीक है। ऑपरेटिंग सिस्टम मैं आपको बता ही चुका हूं ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है बेटा, ठीक है। अब बात करते हैं हम लैंग्वेज ट्रांसलेटर की। लैंग्वेज ट्रांसलेटर क्या होते हैं बेटा, ये होते हैं, हमारा कंप्यूटर जब स्टार्ट हुआ था तो हमारा कंप्यूटर के अंदर बाइनरी लैंग्वेज चलती है, बाइनरी लैंग्वेज चलती है, ठीक है, जो जीरो एंड वन में होती है, ठीक है। अब बाइनरी लैंग्वेज हमारे जैसे यूजर्स को बाइनरी लैंग्वेज नहीं आती है, सिर्फ कंप्यूटर इंजीनियर्स वगैरह को आती थी। तो यूजर्स ने बोला कि हम कंप्यूटर पे कैसे काम करेंगे, हमको zero one zero one zero one नहीं समझ में आता है। तो वहां पे क्या बनाया, एक असेंबली लैंग्वेज बनाई। क्या बनाई गई, एक असेंबली लैंग्वेज बनाई गई। असेंबली लैंग्वेज बनाई गई, इसके अंदर क्या ब-, बनाया गया, इसके अंदर जो भी ऑपरेशन आप परफॉर्म करते हो बेटा तो उनके कोड बना दिए गए। जैसे आप एडिशन करते हो तो उसका ए डी डी बना दिया, सब्ट्रैक्शन करते हो तो एस यू बी बना दिया, इस टाइप से कोड बना दिए गए। लेकिन हमारा कंप्यूटर तो जो था वो क्या बाइनरी के ऊपर काम करता था, और हम जो यूजर्स थे वो असेंबली लैंग्वेज। तो ये तो वो बात हो गई कि आपको इंग्लिश आती है, मेरे को हिंदी आती है, तो हम क्या करेंगे, आपस में कम्युनिकेट करने के लिए एक ट्रांसलेटर रखेंगे जो आपकी इंग्लिश को हिंदी में कन्वर्ट कर दे और हिंदी को इंग्लिश में कन्वर्ट कर दे। तो इसी टाइप से यहाँ पे हमने एक कन्वर्टर लगाया जिसे हमने बोला असेंबलर, असेंबलर, ओके। इसके बाद यूजर ने बोला कि नहीं नहीं, हमको असेंबली लैंग्वेज भी नहीं समझ में आती है, हम ये इतने सारे इंस्ट्रक्शंस, इतने सारे कोड, इनको मेनो, इनको नेमोनिक्स बोला गया। इनको क्या बोला गया, ये जो कोड बने थे इनको नेमोनिक्स, मेमोनिक्स इनको बोला गया बेटा। इन्होंने बोला हमको ये याद नहीं रहते, हमको तो ऐसी लैंग्वेज के अंदर कोडिंग करनी है जो हम खुद जानते हैं। तो बोला आप हाई लेवल लैंग्वेज यूज करो, हाई लेवल लैंग्वेज आप यूज करो। हाई लैंग्वेज लेवल लैंग्वेज क्या होती है, जैसे सी हो गई, सी प्लस प्लस हो गई, जावा हो गई, पाइथन हो गई। इनके अंदर क्या कर सकते हो आप, आपको इंग्लिश आती है तो आप इंग्लिश के अंदर इनके कोडिंग कर सकते हो। लेकिन फिर प्रॉब्लम आई कि हमारा कंप्यूटर बोला कि अरे हमको तो हमको ये समझ में नहीं आता है, हमको समझ में नहीं आता है कि कंप्यूटर बोला हमको हाई लेवल लैंग्वेज समझ में नहीं आती है, हमको तो क्या समझ में आती है, सिर्फ बाइनरी लैंग्वेज। तो फिर से हमको ट्रांसलेटर लगाना पड़ेगा। अब यहाँ दो ट्रांसलेटर लगाए गए, एक तो लगाया गया कंपाइलर और एक लगाया गया इंटरप्रीटर। कंपाइलर एंड इंटरप्रीटर। तो ये हाई लेवल लैंग्वेज को इसमें कन्वर्ट करते हैं। तो सिंपल सी लैंग्वेज जो असेंबलर है एक, कंपाइलर है दो, और ये इंटरप्रीटर है तीन, इनको बोला गया लैंग्वेज ट्रांसलेटर। तो ये भी क्या होते हैं, आपके सिस्टम सॉफ्टवेयर्स होते हैं। अब देखो बेटा यहाँ पे अगला है यूटिलिटी प्रोग्राम्स। यूटिलिटी का मतलब क्या होता है, जो प्रोग्राम्स आपके कंप्यूटर का यूटिलाइजेशन इंक्रीज कर देते हैं। यूटिलाइजेशन जैसे एंटीवायरस, अब आपके कंप्यूटर में वायरस आ गया, आपके कंप्यूटर स्लो हो जाएगा, यानी कि आप अपने कंप्यूटर का मैक्सिमम यूटिलाइज नहीं कर पा रहे हो, तो आप क्या करोगे, उसके अंदर एंटीवायरस को डालोगे। एंटीवायरस क्या करेगा, वायरस को हटा देगा। इससे क्या होगा, आपके कंप्यूटर का यूटिलाइजेशन बढ़ जाएगा। कंप्रेशन सॉफ्टवेयर, आपके जितने भी कंप्रेशन सॉफ्टवेयर क्या करते हैं, आपके डेटा को कंप्रेस कर देते हैं। मान लो कि आपके हार्ड डिस्क के अंदर स्पेस कम है और आपको डेटा को उसके अंदर स्टोर कराना है, लेकिन आपका डेटा है दस जीबी का और आपके कंप्यूटर के अंदर सिर्फ सात जीबी की स्पेस है, तो आप कंप्रेशन, कंप्रेस सॉफ्टवेयर का यूज करके उस टेन जीबी के डेटा को आप सेवन जीबी, सिक्स जीबी में कन्वर्ट कर सकते हो। डिस्क फ्रेगमेंटर, डिस्क फ्रेगमेंटर क्या होता है कि आपकी हार्ड डिस्क कभी, बहुत सी बार क्या होता है, हमारी हार्ड डिस्क का कुछ पार्ट खाली होता है, लेकिन उसके बाद भी हमारा जो हार्ड डिस्क होती है वो ये बोलती है हार्ड डिस्क इज फुल. तो हम डिस्क फ्रेगमेंटर का यूज करके क्या करते हैं, उसके अंदर जो वो खाली स्पेस होती है उसको वापस से क्लब करके एक बड़ी स्पेस में कन्वर्ट करते हैं और उसके अंदर डेटा को स्टोर कर देते हैं। यहाँ पे एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर की बात करें तो Word, M S Word, PowerPoint, Excel, database software, C F सब क्या है आपके एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। अब बात करें बेटा relationship between hardware and software. Relationship क्या होती है? देखो बेटा, कोई भी हार्डवेयर बिना सॉफ्टवेयर के काम नहीं कर सकता है। जो अभी मैंने बताया था ड्राइवर्स कि आपको अगर मान लो कि आपके घर में प्रिंटर है, तो प्रिंटर आ गया और प्रिंटर को आपने आप, अ, अपने कंप्यूटर से कनेक्ट कर दिया और आप चाहते हो कि उससे प्रिंट आउट आ जाए, नहीं, जब तक उस प्रिंटर का प्रिंट आउट, अ, सॉफ्टवेयर या ड्राइवर इंस्टॉल नहीं होगा आपके कंप्यूटर में, तब तक आपका प्रिंटर काम नहीं करेगा। इसी टाइप से अगर आपका पेन ड्राइव लगाया, पेन ड्राइव का सॉफ्टवेयर आपके कंप्यूटर में नहीं है तो आपका पेन ड्राइव काम नहीं करेगा।
तो the hardware and the software together make a computer system, both are essential component of computer system. Software are the instruction of command that make hardware component operational. तो जब तक सॉफ्टवेयर नहीं होंगे तब तक हमारा जो हार्डवेयर कंपोनेंट है वो काम नहीं करेगा। समझ में आई बात? यहाँ पे बात करते हैं एग्जाम्पल की। If you make a picture in paint, आपने एमएस पेंट के अंदर एक पिक्चर बनाई, उसको and give the print command to get a print out, ठीक है, प्रिंट आउट कमांड दी तो प्रिंट आउट कहां से आएगा? प्रिंटर से आएगा। Here paint is a application software which helps to create the picture and give the print command. The operating system software which instruct the hardware printer to print the picture. तो अभी मैंने बताया कि जो प्रिंटर का जो सॉफ्टवेयर होता है वो प्रिंटर को इंस्ट्रक्ट दे, इंस्ट्रक्शन देगा कि प्रिंट आउट जनरेट हो। ये देखो बेटा, application software, system software and hardware. तो ये जो सिस्टम सॉफ्टवेयर है, यानी कि ये सिस्टम सॉफ्टवेयर का मतलब है यहाँ पे ऑपरेटिंग सिस्टम। ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं होगा तब तक एक यूजर किसी भी हार्डवेयर को या फिर किसी भी एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर को यूज नहीं कर सकता है। जब तक यहाँ पे ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं होगा तो आप ना तो कोई एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर यूज कर सकते हो, ना ही आप कोई हार्डवेयर पार्ट को यूज कर सकते हो। अब हम देखते हैं configuration of your computer. Configuration का मतलब ये होता है जब भी आप कोई कंप्यूटर परचेज करते हो तो हम क्या-क्या उसके अंदर कॉन्फ़िगरेशन देखते हैं, उसकी क्या-क्या फीचर्स हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं वर्जन ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम कि latest version of operating system. अब आपसे बोल दिया जाए कि आज के 20 साल पुराना वाला ऑपरेटिंग सिस्टम ले लो तो आप लोगे क्या? नहीं ना। इसके अलावा प्रोसेसर, जो आपका सीपीयू है, आपने नाम सुना होगा I three, I five, I seven, तो आप कौन सा लेना चाहोगे? ठीक है, तो सबसे अच्छा होता है आई सेवन, लेकिन इसके अकॉर्डिंग उसकी रेट भी इंक्रीज हो जाएगी, वो एक्सपेंसिव होता चला जाएगा। जितना, जितना लेटेस्ट और जितना अच्छा कॉन्फ़िगरेशन लोगे, आपके जो डिवाइस है उसकी कॉस्ट उतनी ही ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगी। इसके बाद है रैम, कितनी जीबी आप रैम लेना चाहते हो, एट जीबी लेना चाहते हो, ठीक है, सिक्सटी फोर जीबी लेना चाहते हो तो। और इसके बाद है हार्ड डिस्क, यानी कि रोम या फिर जो स्टोरेज होता है आपका, वो आप कितना लेना चाहते हो। तो ये चार कॉन्फ़िगरेशन होते हैं जो हम हमारे कंप्यूटर को लेते टाइम सबसे ज़्यादा देखते हैं।